Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे origin of the universe. Origin of the universe according to modern theories. You are required to understand the heading, ठीक है? सबसे पहले हेडिंग को समझो और कनेक्ट करो। आपने पिछले वीडियो में क्या पढ़ा? पिछले वीडियो में आपने अर्ली थ्योरीज के अकॉर्डिंग ये देखा कि जो फिलोसोफर्स थे, जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या आर्गुमेंट दिया regarding the origin of earth. उन्होंने अर्थ के ओरिजिन को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, अपने अलग-अलग हाइपोथेसिस दिए, जैसे नेबुलर हाइपोथेसिस, प्लैनेटिज्मल हाइपोथेसिस, ठीक है, बाइनरी थ्योरीज को आपने समझा। तो वो सारी थ्योरीज के थ्रू उन्होंने ओरिजिन ऑफ अर्थ को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी। लेकिन क्या हुआ अंत में? अंत में हमने क्या पढ़ा था लास्ट वीडियो में कि वो सारी थ्योरीज कहीं ना कहीं उन्होंने हमारी थिंकिंग को शेप किया, लेकिन वो उतनी एक्सेप्टेबल नहीं रही। क्यों एक्सेप्टेबल नहीं रही? क्योंकि वो अर्थ अर्थ कर रहे थे और बाद के जो साइंटिस्ट आए उन्होंने बोला कि आप अर्थ के पीछे मत भागो, आप क्या करो, आप पूरे यूनिवर्स का ओरिजिन समझ लो, आपको अपने आप प्लैनेट्स कैसे बने वो समझ आ जाएगा, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है, फिर बाद में मॉडर्न थ्योरीज दी जाती है। अब मॉडर्न थ्योरीज क्या एम्फेसाइज करती है? मॉडर्न थ्योरीज, ठीक है, modern theories are trying to ensure, और we can say that modern, modern theories are trying to give reasons for the origin of universe rather than supporting the earlier theories, ठीक है। जो अर्लियर थ्योरीज थी उनको सपोर्ट करने की जगह वो मॉडर्न थ्योरीज में ये पूरा प्रयास किया जाता है कि यूनिवर्स कैसे ओरिजिनेट हुआ उसे पता लगाया जाए। तो यहां पे क्या है, the most popular argument regarding the origin of universe is the big bang theory, ठीक है। तो जो अर्ली, अर्ली थ्योरीज थी उनसे हट के जो मॉडर्न थ्योरीज बनाई गई, जिनके थ्रू क्या प्रयास किया गया, मॉडर्न थ्योरीज के थ्रू प्रयास किया गया कि हम पता लगाएं कि यूनिवर्स कैसे ओरिजिनेट हुआ, तो उसमें जो सबसे पॉपुलर थ्योरी रही है वो कौन सी है, बिग बैंग थ्योरी है। अब बिग बैंग थ्योरी का क्रक्स समझ लो, एक बार में आपको चीजें समझ में जाएगी। बिग बैंग थ्योरी सिंपल सी चीज क्या बताती है कि एक्सप्लोजन हुआ, एक बहुत बड़ा सा क्या हुआ, धमाका हुआ, ठीक है। तो मतलब बिग बैंग थ्योरी ये बताती है कि एक पॉइंट से बहुत बड़ा धमाका हुआ और पूरा का पूरा यूनिवर्स ओरिजिनेट हो गया, ठीक है, एक बिंदु से यूनिवर्स ओरिजिनेट हुआ, ये उसके क्रक्स है, ठीक है। अभी पूरी चीजें हम एक्सप्लेन करेंगे हम आपको अच्छे से। तो आया ना समझ में कि मॉडर्न थ्योरीज जो है, जो यूनिवर्स के ओरिजिन को एक्सप्लेन करती है, और उन मॉडर्न थ्योरीज में सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल थ्योरी जो है वो है बिग बैंग थ्योरी। और बिग बैंग थ्योरी का क्रक्स क्या है कि the whole universe originated from a single primordial atom through explosion. एक सिंगल प्राइमोर्डियल एटम रहा, एक पुराने समय में, बहुत पुराने समय में एक सिंगल एटम था, उस सिंगल एटम में एक्सप्लोजन हुआ, धमाका हुआ, ठीक है, हैप्पी दिवाली, और धमाके से क्या होता है कि पूरा का पूरा यूनिवर्स ओरिजिनेट हुआ, ये उस थ्योरी का क्रक्स है, बिग बैंग थ्योरी का, ठीक है। ये मॉडर्न थ्योरी है, सबसे ज्यादा एक्सेप्टेबल है, जो बताती है कि हाँ यूनिवर्स ऐसे ओरिजिनेट हुआ है, ठीक। अब इसका ओरिजिन जो है, या फिर कह सकते हैं कि कैसे ओरिजिन हो गया, एक धमाके से पूरा का पूरा यूनिवर्स ओरिजिन हो गया, ऐसी कैसी बात करते हो सर, ठीक है। तो अब स्कॉलर्स ने, साइंटिस्ट ने बोला तो हमने भी आपको बता दिया, एनसीईआरटी में लिख दिया उन्होंने। हम इसको आपको क्या करेंगे, करते जाएंगे कि एक्सप्लेन करते जाएंगे जैसे जैसे आपको बताया गया, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे क्या होता है कि बिग बैंग थ्योरी जो है, बिग बैंग थ्योरी को एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस भी कहा जाता है। एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस क्या होता है अब ये समझो। देखो नाम से समझ में आना चाहिए, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स कि यूनिवर्स जो है, आप ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स पढ़ रहे हो ना, तो, अ, यूनिवर्स जो है एक्सपेंड हो रहा है, ठीक। ये जो हाइपोथेसिस, ये जो परिकल्पना दी है, तो उसी हाइपोथेसिस को आप बिग बैंग थ्योरी से रिलेट करते हो कि एक्सप्लोजन हुआ और इस एक्सप्लोजन के बाद मतलब एक बिंदु से यूनिवर्स निकला, मतलब यहां ऐसे समझ सकते हो ना, एक बिंदु से क्या निकला है, यूनिवर्स निकला है, तो वो बिंदु से पूरा का पूरा एक्सपेंशन हुआ है और वो एक्सपेंशन आज भी हो रहा है, ठीक है। तो इसीलिए बिग बैंग थ्योरी को यह भी कहा जाता है एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस। क्यों कहा जाता है वो मैं आपको बताता हूं। 1920 में क्या होता है, एडविन हबल, ठीक है। एडविन हबल कौन थे? तो एडविन हबल एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने, अ, क्या थ्योरी प्रोवाइड करी है, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स की हाइपोथेसिस प्रोवाइड करी है। तो इन 1920 Edwin Hubble provided evidence that the universe is expanding, ठीक है। एडविन हबल जो है तो ये, अ, एविडेंसेस प्रोवाइड करते हैं कि ये जो यूनिवर्स है वो एक्सपैंड हो रहा है। यूनिवर्स, जैसे आप पूरी जो ब्रह्मांड देखते हो, ब्रह्मांड अपने आप में क्या होते जा रहा है, बड़ा होते जा रहा है। अब ब्रह्मांड बड़ा हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि हाँ कभी एक्सप्लोजन हुआ होगा तो उस एक्सप्लोजन के कारण धीरे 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 ब्रह्मांड बड़ा हो रहा है। क्योंकि देखो एक्सप्लोजन आजकल में नहीं हुआ, करोड़ों साल पहले हुआ है, ठीक है। तो वो धीरे धीरे क्या करते जा रहा है, यूनिवर्स को बनाते जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से एडविन हबल ने एविडेंसेस प्रोवाइड करे कि यूनिवर्स जो है वो स्टैटिक नहीं है, वो एक्सपैंड हो रहा है। अब आप बोलोगे सर आपको कैसे पता चला, एडविन हबल ने क्या एविडेंसेस प्रोवाइड किए, ठीक है। तो अब वो सारी चीजें, अब एस्ट्रोनॉमर जो होते हैं तो वो उनकी कैलकुलेशंस के हिसाब से उन्होंने सारी चीजें जोड़ी घटाई और उन्होंने क्या हमारे सामने एविडेंसेस प्रेजेंट किए वो मैं बताता हूं आपको। देखो तो the distance between the galaxies is, uh, is also found to be increasing and thereby the universe is considered to be expanding, ठीक है। अब समझो जरा, ये जैसे ब्रह्मांड है, इस पे बोर्ड पे नहीं बना सकते हम, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि ये पूरा यूनिवर्स है मान लो, ठीक है। तो अब उन्होंने क्या कहा कि इस यूनिवर्स में जैसे सन होगा, सन के आजू बाजू प्लैनेट्स होंगे, ठीक है, और ऐसे कुछ सन मिलके क्या बनती है, एक गैलेक्सी बन जाती है, कुछ स्टार्स बनके एक गैलेक्सी बन जाती है। तो ऐसी बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, ठीक है, इस तरह से बहुत सारी ऐसी गैलेक्सीज हैं। तो क्या ऑब्जर्व करा एडविन हबल ने? एडविन हबल ने ये देखा कि ये जो डिस्टेंस गैलेक्सीज के बीच में है ना, मतलब अभी इतना डिस्टेंस है मान लो एक किलोमीटर फॉर एग्जाम्पल, सपोज कर रहे हैं हम, ठीक है, वन लाइट ईयर चलो लो, ठीक है। तो ये जो, अ, डिस्टेंस इनके बीच में, ये डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, ठीक है। देखो गैलेक्सीज नहीं बढ़ रही है, डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। तो the distance between the galaxies also found to be increasing and thereby the universe is considered to be expanding, ठीक है। Scientist believe that though the space between galaxies is increasing, ठीक है, observation do not support the expansion of galaxy. वो ये कह रहे हैं कि गैलेक्सी जो है, ये गैलेक्सी, ये गैलेक्सी अपने आप में बड़ी नहीं हो रही है। आगे समझ में, जैसे क्या होता है कि एक प्लेनेट है तो प्लेनेट उतना ही बड़ा रह रहा है, ऐसा थोड़ी ना कि अफ्रीका की जमीन बढ़ गई, ठीक है। तो प्लेनेट, वो जो गैलेक्सी है उसमें जो स्टार है वो उतने बड़े ही रहने वाले हैं, लेकिन उन गैलेक्सीज के बीच का डिस्टेंस जो है वो बढ़ रहा है। अब क्या हो रहा है, तो यूनिवर्स एक्सपेंड हो रहा है, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस। इस चीज को एक्सप्लेन करने के लिए एक प्रैक्टिकल एग्जांपल है, मजेदार है समझना। जैसे ये क्या है, ये यूनिवर्स है, ठीक है। तो बिग बैंग नहीं हुआ होगा जब, मान लो चलो ये क्या था, एक प्राइमोडियल एटम था, ये प्राइमोडियल एटम था, यहां से एक्सप्लोजन हुआ, ठीक है। तो एक्सप्लोजन हुआ तो क्या हो गया, धमाका हुआ ना, उसके बाद में एटम वगैरह भी आगे बताऊंगा मैं, बनते चले आएंगे और धीरे-धीरे यूनिवर्स एक्सपेंड करेगा। तो अब एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस के हिसाब से आज जो यूनिवर्स है वो एक्सपेंड कर रहा है, तो ये आज का यूनिवर्स है मान लो, ठीक है। अब आज के यूनिवर्स में क्या होता है, आज के यूनिवर्स में आप जैसे देखोगे, एडविन हबल के ऑब्जर्वेशंस बता रहा हूं मैं आपको। आज के यूनिवर्स में, हम्म, आज के यूनिवर्स में जैसे ये गैलेक्सीज हैं, ठीक है, ये गैलेक्सीज हैं, तो ये आपने गैलेक्सीज बना दी कुछ कुछ, कि ये गैलेक्सीज थी। अब गैलेक्सी, गैलेक्सीज के बीच में क्या है, ये डिस्टेंस है, ठीक है, ये डिस्टेंस रहेगा गैलेक्सीज के बीच में, क्लियर। तो ये गैलेक्सीज के बीच में क्या है, डिस्टेंस है। अब एडविन हबल के ऑब्जर्वेशन क्या बताती है कि ये जो गैलेक्सीज हैं, ये जो यूनिवर्स है, तो ये यूनिवर्स एक्सपैंड हो रहा है ना, तो इनके बीच का डिस्टेंस बढ़ना चाहिए। तो जैसे अब आपने क्या देखा कि पहले जो डिस्टेंस था उस डिस्टेंस से बढ़ के डिस्ट-, मतलब डिस्टेंस क्या हो गया, बढ़ गया है, क्लियर है। तो ये हाइपोथेसिस जो है एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस, ये किसने प्रोवाइड करी है, एडविन हबल ने। अब देखो इसमें एक चीज है, ये एग्जांपल जो हमने बलून वाला लिया ना, इसमें एक लिमिटेशन है। वो लिमिटेशन क्या है कि जो डॉट लगाया तो डॉट भी अपने आप में बड़ा हो गया। तो वो यही कहते हैं कि scientist believe that though the space between the galaxies is increasing, कि गैलेक्सीज के बीच में स्पेस बढ़ गया है, ये स्पेस बढ़ गया है, लेकिन galaxy itself is not increasing, ठीक है। Observations do not support the expansion of galaxies, तो गैलेक्सीज खुद बड़ी नहीं हो रही है, लेकिन उनके बीच में स्पेस जरूर बढ़ा है। यही एडविन हबल का क्या था, ऑब्जर्वेशन था। ये समझ में आया ना एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस क्या है। अब ये एक्सपेंडिंग यूनिवर्स, यूनिवर्स हाइपोथेसिस को ही बिग बैंग थ्योरी कहा जाता है। अब अभी आप इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, आपको लगेगा कि बिग बैंग थ्योरी किसने दी है, एडविन हबल ने दी है। नहीं, big bang theory Edwin Hubble ने दी, नहीं दी है। एडविन हबल ने उस बिग बैंग थ्योरी को सपोर्ट करते हुए बताया कि हाँ यार कुछ तो धमाका हुआ था और उस धमाके के कारण एक्सपेंशन आज भी हो रहा है, ठीक है, एक्सपेंशन आज भी हो रहा है। क्लियर हुआ? तो अब अगर आगे देखते हैं हम चीजों को, तो फिर बिग बैंग थ्योरी दी किसने थी सर, चलो तो बताता हूं। तो big bang theory originally it was formalised by Belgian Catholic priest, mathematician, astronomer and professor of physics. एक इंसान जो बहुत कुछ था, ठीक है, एक इंसान जो बहुत कुछ था, तो वो कौन थे? जॉर्ज लामेत्रे, ठीक है, लामेत्रे जो थे, तो जॉर्ज लामेत्रे ने क्या किया, उस थ्योरी को, अ, फॉर्मलाइज किया बिग बैंग थ्योरी का। उनका यह कहना था कि पूरा का पूरा यूनिवर्स जो है वो एक सिंगल प्राइमोडियल एटम से ही ओरिजिनेट हुआ है, ठीक है। तो उन्होंने इनिशियली इस चीज को बोला, अब उन्होंने बोला दूसरों के विचार जागे होंगे, दूसरों के थॉट्स जो होंगे वो प्रोवोक हुए होंगे, तो दूसरों ने क्या किया, फिर अलग-अलग रिसर्चेस करना स्टार्ट किया। और जिस तरह से एडविन हबल ने नाइनटीन, ये भी नाइनटीन ट्वेंटीज में ही उन्होंने उस चीज को फॉर्मलाइज किया, और 1920 में जैसे अगर आप देखोगे तो एडविन हबल ने क्या है, जो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस अपनी प्रेजेंट करी है, ठीक है। तो वो एक ब-, बड़ा क्या कह सकते हैं कंट्रीब्यूशन रहा। इसीलिए नासा ने जो एक, अ, कह सकते हैं कि इस, एक जो स्पेस, अ, टेलीस्कोप है एक, ठीक है, नासा का हबल स्पेस टेलीस्कोप, तो स्पेस में एक टेलीस्कोप छोड़ के रखा है जिसका नाम क्या है, हबल, हबल स्कोप टेलीस्कोप है, ठीक है। तो वो बहुत स्ट्रांग है, जिससे आप, अ, अ, मतलब नाइनटीन नाइंटीज़ में छोड़ा गया था, वो आज भी काम कर रहा है हबल, अ, स्पेस टेलीस्कोप। और उसका काम क्या होता है, तो क्योंकि आप धरती पे से फिर टेलीस्कोप लगा के देखोगे तो आप उतना बेहतर नहीं देख पाओगे, तो उन्होंने क्या कर दिया, उसको अर्थ के लोअर ऑर्बिट में छोड़ दिया नासा ने, और वो टेलीस्कोप जो है हबल टेलीस्कोप वो पूरा ऑब्जर्व करता रहता है सारी चीज को, स्पेस की एक्टिविटीज को, वहां की पिक्चर पहुंचाता रहता है हमें, ठीक है। तो, अ, ये सारा सब कुछ मैंने बताया, अ, थ्योरीज बताई किसके रिगार्डिंग, ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स, जो मॉडर्न थ्योरीज की कैटेगरी में आती है, बिग बैंग थ्योरी जो दी गई है। अब अभी भी आपको क्लैरिटी उस चीज पे नहीं होगी कि बिग बैंग आखिर हुआ क्या, तो मतलब एक्सप्लोजन हो गया बस यूनिवर्स बन गया, तो उसको और थोड़ा सा और क्लैरिफाई करते जो आपकी बुक आपको जैसे बताती। चलो ये नाम ध्यान रहेंगे, एडविन हबल का क्या कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, ला मैत्रे का क्या, अ, लेमेत्रे का क्या कंट्रीब्यूशन है, जॉर्ज लेमेत्रे का, वो सारा सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अब बिग बैंग थ्योरी क्या बोलती है, देखो, the big bang theory considers the following stages in the development of the universe. Universe के ओरिजिन को आप बिग बैंग थ्योरी से सपोर्ट कर रहे हो। बिग बैंग थ्योरी क्या-क्या स्टेजेस बताती है वो मैं आपको समझाता हूं। तो in the beginning all matters forming the universe existed in one place in the form of a tiny ball, singular atom with an unimaginably small volume, infinite temperature, infinite density. ठीक है, स्टेटमेंट का पोस्टमार्टम करो थोड़ा सा। क्या कहते हैं कि शुरुआत में, सबसे शुरुआत में, आदिकाल से भी पहले क्या था कि एक टाइनी बॉल, एक छोटी सी बॉल थी, ठीक है, एक छोटी सी बॉल थी। उस छोटी सी बॉल को क्या बताया गया है, उस छोटी सी बॉल को बताया गया एक वो सिंगुलर एटम था, ठीक है, उसे सिंगुलर एटम कहा जाता है। सिंगुलर एटम था with unimaginably small volume, volume उसका बहुत कम था, ठीक है, बहुत छोटा, बहुत स्मॉल वॉल्यूम था, लेकिन उसके अंदर जो टेम्परेचर था वो टेम्परेचर इनफाइनाइट था, ठीक है, इनफाइनाइट, अनंत तक उसका टेम्परेचर था, बहुत तेज, बहुत गर्म था वो, ठीक है।
Infinite temperature and infinite density, और उसके अंदर का जो आ, मतलब उसके जो मॉलिक्यूल्स थे वो बहुत ज्यादा डेंस थे, उसके अंदर कितना समाया हुआ था किसी को नहीं पता है, ठीक है। तो ये हाइपोथेसिस बताते हैं कि उसके अंदर डेंसिटी बहुत ज्यादा थी, ताकि वो बाद में फूटेगा ना, जब एक्सप्लोजन होगा तो उसके एक्सप्लोजन के बाद में क्या निकलेगा, इतना सारा जो प्लेनेट सन वन सब बना, तो उसके लिए बनाने के लिए मटेरियल, डेंस मटेरियल भी तो चाहिए। तो उन्होंने बताया डेंसिटी इनफाइनाइट थी, बता ही नहीं सकते, इतनी डेंसिटी थी कि आज पूरा का पूरा यूनिवर्स उससे निकल के आ गया, ठीक है। तो इनफाइनाइट टेम्परेचर, इनफाइनाइट डेंसिटी थी उस टाइनी बॉल के अंदर। फिर क्या होता है, फिर अराउंड 13.7 बिलियन इयर्स अगो, ठीक है, around 13.7 billion years before the present, मतलब आज से 13.7 बिलियन ईयर अगो क्या होता है, ह्यूज एक्सपेंशन टुक प्लेस, एक जोरदार धमाका होता है, ठीक है, एक जोरदार धमाका होता है और उसी धमाके को क्या कहा जाता है, बिग बैंग कहा जाता है, बिग बैंग कहा जाता है, ठीक है। तो आ, उस धमाके को ही बिग बैंग कहा गया है। तो जो टाइनी बॉल थी ना, जिसके अंदर इनफाइनाइट टेम्परेचर, इनफाइनाइट डेंसिटी थी, वो टाइनी बॉल क्या करती है, यहां से एक्सप्लोड करती है, फूटती है। तो टाइनी बॉल एक्सप्लोड्स वायलेंटली। फिर क्या होता है, अब ये जो एक्सपेंशन हुआ ना, समझना इस चीज को, तो उस एक्सपेंशन से बाहर क्या निकला, ठीक है, अब अब समझना वहां से कोई पॉपकॉर्न वॉपकॉर्न नहीं निकल के आएगी। तो उस एक्सपेंशन में होता क्या है, time, energy, matter, atoms, molecule etcetera, ये सारी चीजें उस एक्सपेंशन से निकल के आई होगी, ठीक है। तो बताया गया कि पहले क्या था, पहले कुछ भी नहीं था, बस वो बॉल थी। तो उस बॉल के एक्सप्लोजन के बाद में क्या होता है, टाइम निकल के आता है, ठीक है। तो समय आप जैसे देखते हो, समय क्या है, समय एक तरह से स्पेस में देखा जाए तो एक जगह से दूसरी जगह के बीच का जो टाइम ट्रेवलिंग रहता, मतलब जो टाइम है वो ये डिस्टेंस को आप टाइम में भी बता सकते हो ना, तो वैसे वो टाइम निकल के आया, एनर्जी निकल के आई उसमें से, ठीक है, उसमें से एनर्जी निकल के आई, उसमें से मैटर निकल के आए होंगे, तो वो, वो एनर्जी वो मैटर से ही एटम्स बनेंगे, एटम से मॉलिक्यूल्स बनेंगे, ये सारी चीजें बनेगी। तो एक्सपेंशन से ही फिर सब कुछ हुआ है, मतलब उस बॉल के अंदर ही जो भी आप आज देख रहे हो, आज समय देख रहे हो, आज आप, ठीक है, आज आप एनर्जी देख रहे हो, आज आप मैटर देख रहे हो, सब कुछ उस बॉल के अंदर से निकला है, ठीक है। तो within first three minutes from the big bang event the first atom began to form. अब जब कह सकते हैं उसमें से टाइम निकला है, ठीक है, उस एक्सप्लोजन में से, उस एक्सपेंशन में से टाइम निकल के आया, ठीक है, तो वहां से क्या मैटर निकल के आया, एनर्जी निकल के आई, तो वही मैटर वही एनर्जी क्या है, टाइम के साथ साथ में जैसे तीन मिनट के अंदर अंदर क्या होता है, पहला एटम बनता है, एटम से फिर क्या होता है और जुड़ते जाएंगे एटम्स, फिर और स्टार वगैरह ये सारा फॉर्मेशन होगा, तो वो मैं आपको समझाऊंगा अभी, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, ये बिग बैंग थ्योरी जो है तो वो ये इन पॉइंट्स को या फिर कह सकते हैं इन हाइपोथेसिस पे बेस्ड है। ये दो पॉइंट क्लियर हुए, ठीक है। तो जैसे आप आप देखोगे ना, ये डायग्राम बनाना है आपको एग्जाम में, बिग बैंग थ्योरी पे अगर क्वेश्चन आएगा तो ये डायग्राम जरूर बनाना है। मतलब ये क्या है, ये वो सिंगुलर एटम है, ठीक है। ये सिंगुलर एटम में क्या होता है, एक्सप्लोजन होता है, हैप्पी दिवाली होती है यहाँ पे, बहुत तेज जो धमाका होता है, तो उस धमाके के बाद में क्या होता है, उस धमाके से ही आप पूरा एनर्जी मैटर सब कुछ निकलता है। तो जैसे अगर आप देखोगे ना, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस क्यों कहा जा रहा है उसे, क्योंकि वो एक्सपेंड कर रहा है। जो मैंने आपको अभी बलून वाला एग्जांपल दिखाया था, जो एडविन हबल ने जो ऑब्जर्व किया था, उसकी ऑब्जर्वेशन क्या थी कि गैलेक्सीज अपनी जगह पे है, वो एक्सपेंड नहीं करी, लेकिन उनके बीच का डिस्टेंस जो है वो एक्सपेंड करते जा रहा है, ठीक है। तो इसी और एक्सपेंड क्यों करते जा रहा है? क्योंकि वो जिस तरह से सिंगुलर एटम के पहले कुछ नहीं था और एक्सप्लोजन के बाद में धीरे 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 टाइम निकलते चले गए, स्पेस निकलती चली गई, तो वो आज भी कंटिन्यूसली क्या हो रही है, ग्रो हो रही है। हम फील नहीं करते क्योंकि जो प्लैनेट्स बन गए हैं, जो गैलेक्सीज बन गई है, वो बढ़ी नहीं हो रही, लेकिन उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो बढ़ते जा रहा है। क्लियर हुआ यहां तक? ठीक है, तो ये दो पॉइंट हमने कंसीडर कर लिए। अब आगे अगर देखते हैं तो जैसे क्या होता है कि within 300,000 years from big bang, ठीक है, बिग बैंग जो हुआ, एक्सप्लोजन जो हुआ, ठीक है, तो उससे 3000 साल बाद अगर मतलब जैसे 3 लाख साल बाद देखेंगे तो within 300,000 years from the big bang temperature drop to 4500 kelvin, ठीक है। तो अब क्या होता है कि जिससे टाइम के साथ साथ में स्पेस के साथ साथ में क्या होता जाता है, टाइम और स्पेस के साथ साथ में आप जैसे देखोगे टेम्परेचर ड्रॉप डाउन होता है ना। कैसे टेम्परेचर ड्रॉप डाउन होता है, चलो मैं समझाता हूँ आपको थोड़ा सा। कि जैसे अगर आप देखोगे कि खिचड़ी बनाई है आपने, तो खिचड़ी क्या होती है, जब स्प्रेड कर दोगे, अगर उसको स्पेस पे बढ़ा दोगे तो स्पेस पे बढ़ा देने से क्या होगा कि उसका टेम्परेचर जो है वो कम होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो जो सिंगुलैरिटी जिसमें इनफाइनाइट टेम्परेचर था, जब वो एक्सपैंड हो जाएगा ना तो टेम्परेचर ड्रॉप डाउन होगा, ठीक है। तो within three three hundred thousand years from the big bang temperature dropped to 4500 Kelvin and gave rise and gave rise to atomic matters. और अब टेम्परेचर गिरने से क्या होता है, जो एटम्स थे तो वो कंडेंस होने लगे, ठीक है, वो एटम्स जो है वो कंडेंस होने लगे and gave rise to atomic matter, thus universe become transparent. और तब जाके क्या है कि वो एटम्स जो है तो अब वो एकदम जो आग बबूला था वो धीरे धीरे शांत हुआ, और आग बबूला शांत होने के बाद कंडेंसेशन के बाद में एटम्स जो बने तो उन एटम्स के बनने से क्या होता है, एटम्स के बनने से एक एटम, दो एटम, और इस तरह से फिर यूनिवर्स दिखने लगा कि हाँ कुछ है, ठीक है। एक्सप्लोजन के बाद में फिर धीरे धीरे स्टार्स बनेंगे, गैलेक्सीज बनेगी, वो सारी चीजें फॉर्म होने लगेगी। क्लियर है? तो अब ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी पूरी थ्योरी। क्लियर है? ये पूरी थ्योरी मैंने आपको बता दी कि किस तरह से एक्सपेंशन होता है। बिग बैंग थ्योरी क्या बताती है कि एक्सप्लोजन होता है, एक्सप्लोजन होने वो टाइनी बॉल्स एक्सप्लोजन जो होता है तो उसके बाद में फिर तीन मिनट के बाद में एटम वगैरह बनना चालू होते हैं। लेकिन जब जैसे जैसे टेम्परेचर गिरता है तो क्योंकि एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस तो उस चीज को सपोर्ट करती है कि यूनिवर्स एक्सपेंड होते जा रहा है, टेम्परेचर ड्रॉप डाउन होता है, सारी चीजें गिरती है, उसी के साथ साथ में जो कह सकते हैं यूनिवर्स है वो भी और ट्रांसपेरेंट होने लगता है। यूनिवर्स हम दे मतलब यूनिवर्स में चीजें दिखने लगती है कि हाँ ये प्लेनेट बन रहे हैं, सन बन रहा है, स्टार बन रहा है, गैलेक्सी बन रही है। यहाँ पे अभी आपको मैं सीक्वेंस बताऊंगा कि क्या कैसे बना होगा किस तरह से, ठीक है। चलो तो आगे बढ़े। अब जैसे अगर देखते हैं तो सर आपने अर्ली थ्योरीज में तो ये बताया था कि नेबुलर हाइपोथेसिस थी, नेबुलर हाइपोथेसिस को प्लैनेटिज्मल, प्लैनेटिज्मल को जैसे आप देखोगे तो टाइडल थ्योरी, ये बाइनरी थ्योरीज को फिर और नेबुलर हाइपोथेसिस को रिवाइज किया गया। कितने सारे आर्ग्यूमेंट काउंटर आर्ग्यूमेंट चलते रहे थे। क्या बिग बैंग थ्योरी को सबने बोल दिया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलो सपोर्ट कर देते हैं? क्या बिग बैंग थ्योरी इतनी एक्सेप्टेबल थी? नहीं। क्या बिग बैंग थ्योरी का कोई अल्टरनेटिव नहीं था? तो Any other alternative theory was given और नॉट? तो एक अल्टरनेटिव थ्योरी दी गई थी, किसके द्वारा? फ्रेड हॉलेस के द्वारा, ठीक है। तो Holle's concept of steady state was given by him in 1948। तो फ्रेड होले जो थे, ठीक है, नई नई फोटो है उनकी, तो फ्रेड होले ने क्या किया, uh, उन्होंने अपनी एक थ्योरी दी स्टेडी स्टेट की, ठीक है, इसे Holle's concept of steady state भी कहा जाता है, ध्यान रखना। अब Holle's concept of steady state क्या है वो एक्सप्लेन करते हैं, ध्यान रहेगा ना ये। तो बिग बैंग थ्योरी के टाइम पीरियड में एक काउंटर आर्ग्यूमेंट जो था तो फ्रेड होले के द्वारा दिया गया था, जिसे Holle's concept of steady state भी कहा जाता है। वो क्या है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। देखो, तो जो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस है, जो हम पढ़ के आए अभी तक कि यूनिवर्स एक्सपेंड हो रहा है बिग बैंग के बाद में, तो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस क्या बोलती है? Support the argument that the space between galaxies is increasing. हम जिस चीज को मान रहे हैं बिग बैंग को, वो क्या बोलती है कि स्पेस बढ़ रहा है। किसके बीच में स्पेस बढ़ रहा है? गैलेक्सीज के बीच में, ठीक है। ये डायग्राम देखो, तो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस क्या सपोर्ट करती है कि हाँ ये गैलेक्सीज के बीच में स्पेस बढ़ रहा है, गैलेक्सीज कांस्टेंट है। लेकिन फ्रेड हॉले जो थे ना, तो वो अपनी हाइपोथेसिस में क्या बोलते हैं, ठीक है, but but according to the Holle's concept of steady state, he argues that the universe is रफली the same at any point of time. वो क्या बोलते हैं कि यूनिवर्स इज सेम, ठीक है, universe is same, universe is रफली the same at any point of time. आप किसी भी टाइम पे, एक्सपेंशन के समय भी, एक्सपेंशन के बाद भी, आज भी यूनिवर्स सेम है। यूनिवर्स सेम है मतलब देखो इस डायग्राम से आपको चीजें और क्लियर हो जाएगी। जैसे बिग बैंग थ्योरी जो है, ठीक है, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस जो है, जिसे एवोल्यूशनरी थ्योरी भी कहा जाता है, तो उसके हिसाब से क्या है कि उसके हिसाब से ये सिंगल प्राइमोर्डियल एटम था, उसके एक्सप्लोजन के बाद में क्या होता है कि एक्सपेंशन हो गया है, तो गैलेक्सीज तो वही अपनी जगह है, लेकिन उनके बीच का डिस्टेंस क्या होता चले जा रहा है, बढ़ता चले जा रहा है। तो ये एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस है, डिस्टेंस देख लो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। लेकिन फ्रेड होले का क्या मानना है, फ्रेड होले का ये मानना है कि वो बोलते हैं स्टेडी स्टेट थ्योरी के हिसाब से at any given point of time the space, uh, the at any given point of time the universe is roughly the same, ठीक है, यूनिवर्स सेम ही है, मतलब जो मैटर है ना वो मैटर उतना ही रहेगा, एक्सपेंशन होते जाएगा तो मैटर भी बढ़ता जाएगा। ये स्टेडी स्टेट बता रहे हैं कि कुछ बदलाव नहीं आ रहा है, आप फील ही नहीं कर सकते कि स्पेस बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है, गैलेक्सीज के बीच में डिस्टेंस नहीं बढ़ रहा है, उल्टा गैलेक्सीज बढ़ रही है। ये स्टेडी स्टेट की थ्योरी के हिसाब से फ्रेड होले बोलते हैं, ठीक है। Holle's concept of steady state ये बताता है कि डिफरेंट डायग्राम से समझ में आ जाना चाहिए आपको, ठीक है, कि ये हमारी थ्योरी है, हमारी थ्योरी मतलब जो एक्सेप्टेबल है, और फ्रेड होले जो बोलते हैं कि नहीं नहीं स्टेडी स्टेट है भैया, स्पेस स्पेस कुछ नहीं बढ़ रहा है, जो जैसा था वैसे ही है वो, तो बस एक्सपेंशन अगर हो भी रहा तो गैलेक्सीज भी बढ़ रही है, ठीक है। तो इसे क्या कर दिया गया, लेकिन रिजेक्ट कर दिया गया इंटरनेशनल कम्युनिटी के द्वारा, उसे हम समझते हैं, चलो क्या हुआ, ठीक है। तो हाउएवर विथ ग्रेटर एविडेंसेस, ठीक है, however with greater evidences becoming available about the expanding universe, Scientific community, scientific community at present favours argument for expanding universe, ठीक है। तो ज्यादा एविडेंसेस जब मिलते चले गए ना कि यार नहीं गैलेक्सीज के बीच में डिस्टेंस बन रहा है, टेलीस्कोप से आपने डिस्टेंस को ऑब्जर्व किया, सारी चीजें, ठीक है, गैलेक्सीज उतनी बड़ी है। आज कभी आपने देखा है क्या कि, अ, अ, दो किलोमीटर जमीन और खिसक गई हो, इंडिया की बढ़ गई हो, प्रमोशन मिल गया, कुछ नहीं हो रहा ना। तो जो मैटर है वो मैटर वहीं पे, लेकिन उनके बीच का डिस्टेंस क्या होते जा रहा है, इंक्रीज होते जा रहा है। इस चीज के जब एविडेंसेस और मिले तो साइंटिफिक कम्युनिटी जो है वो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स हाइपोथेसिस को क्या कर रही है, ज्यादा फेवर कर रही है। तो फ्रेड होले जो है, तो Hole's concept of steady state what was rejected. आया ना समझ में? तो ये पूरी बिग बैंग थ्योरी थी। बिग बैंग थ्योरी मैंने आपको बताई। बिग बैंग थ्योरी के साथ साथ में मैंने आपको ये भी बताया कि क्या प्रिजम्पशंस थे एडविन हबल का, ठीक है, अ, लेमेत्रे, जॉर्ज लेमेत्रे का मैंने आपको कंट्रीब्यूशन बताया, अ, जो अल्टरनेटिव थ्योरी होले ने दी थी वो भी मैंने आपको समझाई, लेकिन वो एक्सेप्टेबल नहीं उतनी। और अर्ली थ्योरीज में बिग बैंग थ्योरी जो है तो मोस्ट एक्सेप्टेबल थ्योरी की तरह कंसिडर की जाती है। अब एक्सपेंशन हो रहा है ना, तो आप सुन लो मेरी बात, ये ऑफ टॉपिक है लेकिन समझ लेना। तो एक्सपेंशन कैसे हो रहा है, जब आपको पता है कि एक्सप्लोजन हुआ होगा, एक्सप्लोजन से क्या बनना स्टार्ट होंगे, स्टार बनना स्टार्ट होंगे, तो स्टार से गैलेक्सीज बनी होगी, गैलेक्सीज, गैलेक्सीज के बाद में जैसे गैलेक्सी में प्लैनेट, प्लैनेट में हमारा अर्थ, ये वो सारी चीजें। तो मैं आपको अगर एक थोड़ी सीक्वेंस हमारे लेवल पे बताऊं तो हमारे लेवल से कैसी सीक्वेंस आ रही है कि जैसे हमारा कंट्री है, कंट्री से क्या बना होगा, जैसे कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट से क्या बना होगा, कॉन्टिनेंट से पूरा ये जो लैंड पार्ट बना होगा, लैंड पार्ट के साथ साथ में एक पूरा अर्थ ऐसा बना होगा। अब वो अर्थ जो है तो अर्थ किसमें आया होगा, अर्थ पूरा का पूरा मिलके एक सोलर सिस्टम बना होगा, मतलब वो सातों आठों प्ला-, अ, भाई बहन जो है प्लैनेट्स, ठीक है, और सन जो है, तो इन सबसे क्या ये हमारा सोलर सिस्टम है। अब हमारा सोलर सिस्टम जो है तो वो एक गैलेक्सी का पार्ट है, मतलब जैसे सन एक स्टार है तो वैसे और भी स्टार है, और उन सारे स्टार के आजू बाजू क्या है, उन सारे स्टार के आजू बाजू से आप देखोगे तो एक गैलेक्सी बन गई, ठीक है। तो वो सारे स्टार से मिलके एक गैलेक्सी बन गई है। अब गैलेक्सी है तो ऐसे गैलेक्सी के भी क्या होंगे, क्लस्टर होंगे, ठीक है, कुछ गैलेक्सी, गैलेक्सीज मिलके क्लस्टर ऑफ गैलेक्सीज बनी और इस तरह से फिर पूरा यूनिवर्स बना है, ठीक है। तो बहुत बड़ा है, बहुत, मतलब हम जितना जाने हैं ना तो हम नाखून के बराबर जाने हैं, और यूनिवर्स पूरी बॉडी है, नाखून का भी जो काट के फेंक देते उतना नाखून बस। तो यूनिवर्स कितना बड़ा है, कहाँ है, क्या है, किसी को नहीं पता, दूसरे प्लैनेट्स हैं। और इसी मतलब इसी, अ, तर्क के साथ में हम एलियन, एलियंस की भी खोज करते हैं। हमें ऐसा लगता है कि जैसे हम रह रहे हैं ना, तो हम मान लो एक गैलेक्सी का मिल्की वे गैलेक्सी है, मिल्की वे गैलेक्सी में जैसे हमारा सोलर सिस्टम है उसमें हमारा अर्थ है। अब हमें क्या पता है कि अच्छा दूसरे आठ प्लेनेट पे लाइफ नहीं है, क्या भरोसा मार्स पे रहते भी हो लोग, ठीक है, मार्स पे गए तो नहीं हो ना आप, आपने वहां पे क्या पहुंचाया, अपने रो-, अ, कह सकते हैं कि रोवर वगैरह ही पहुंचाए, लेकिन आप खुद तो गए नहीं हो। तो उस तरह से क्या है कि पॉसिबिलिटी कुछ भी हो सकती है, कितनी भी हो सकती है कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। तो ये इसीलिए एक बहुत क्यूरियस टॉपिक होता है, ठीक है, एस्ट्रोनॉमी और ये पूरा जो, अ, अ, को-, अ, ये पूरा जो मेटाफिजिक्स और इन सारी चीजों को आप जब समझते हैं, ठीक है, तो बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है ये। क्लियर है? तो मैंने आपको यहाँ पे अर्ली थ्योरीज और मॉडर्न थ्योरीज दोनों चीजें समझा दी है। Clear? Early theories modern theories ध्यान रखोगे आप। अर्ली थ्योरीज मॉडर्न थ्योरीज को समझने के बाद में आपको ये क्लैरिटी मिल गई कि आज हम सपोर्ट किसको करते हैं, बिग बैंग थ्योरी को। क्यों? क्योंकि उसके एविडेंसेस सपोर्ट कर रहे हैं उस चीज को। ठीक है, अभी भी लेकिन डाउट आपके मन में वही रह गए होंगे, चलो एक्सपेंशन तो हो गया, अब इस एक्सप्लोजन में, इस एक्सपेंशन में अर्थ कैसे बने होगा, स्टार कैसे बना होगा, सन कैसे बना होगा, सन भी एक स्टार है ना, प्लैनेट्स कैसे बने होंगे। तो वही सारी चीजें अब सिस्टमेटिकली हम क्या करते जाएंगे, वन बाय वन अनफोल्ड करते जाएंगे, सारी चीजों को समझते जाएंगे। आशा करता हूं आपको यहां तक चीजें क्लियर हुई हैं। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. ठीक है, अब आगे हम नेक्स्ट वीडियो में हम क्या देखेंगे, जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है स्टार्स वाला, स्टार फॉर्मेशन, उसे सिस्टमेटिकली समझते चले जाएंगे। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है। और सबसे मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available है। जी हाँ, इन सभी वीडियो लेक्चर्स को आप YouTube चैनल पर और वेबसाइट पर देख सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए ताकि वो भी घर बैठे आराम से निश्चिंत होकर अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.